याद रखना, उटा हुआ भरोसा और गुजरा हुआ वक्त, जिन्दगी में कभी लोट कर नहीं आते हैं, जरूरी नहीं कि हर सिकायत सब्दों में ही की जाए, कुछ नाराजगियां चुप रहकर भी जदाई जाती हैं, जिन्दगी में दो चीजे खास होती हैं, वक्त और प्यार, क्योंकि वक्त किसी का नहीं होता, और प्यार हर किसी से नहीं होता, मोबाइल की गैलरी और अपना दिल इतना साफ रखो, कि कोई अगर खोल कर देख ले, तो सर्मिंदगी ना हो, प्रीत नो कीजिये पंची जैसी, जो पेर सुखे तो उड़ जाए, प्रीत कीजिये मचली जैसी, जो जल सुखे तो मड़ जाए, कुछ लोग मतलब के लिए ही हर रिस्ता जोड़ते हैं, अपना काम बना कर सच्चे लोगों का दिल तोड़ते हैं, भरोसा सब पर कीजिये, लेकिन सावधानी के साथ, क्योंकि कभी कभी खुद के दात भी जीब को काट लेती है, जरूरी नहीं कि हर सबक किताबों से ही सीखी जाए, कुछ सबक रिष्टे और इनसान भी सिखा जाते हैं, इनसान अपने सरीर की सुगर तो चेक करवाता रहता है, अगर जुबान की करवाहट को चेक कड़ाए, तो समझो सारी समस्याय खत्म, कैसे हो पाएगी अच्छे इनसानों की पहचान, दोनों ही नकली हो गए आसु और मुस्कान, तारीफ की चाहत तो नाकाम लोगों की फित्रत है, काबिल लोगों के तो दुस्मन भी कायल होते हैं, पड़िवार और समाच, दोनों ही बरवाद होने लगते हैं, जब समझदार मौन और नासमझ बोलने लगते हैं, दुनिया को जूटे लोग ही बसंद आते हैं, थोड़ी सी सच्चाई कह देने से, आजकल अपने ही रूठ जाते हैं, इंसान वो लड़ाई कभी नहीं जीत सकता, जिसमें दुस्मन उसके खुद के अपने हो, जिन्दगी में कुछ जख्म ऐसे भी होते हैं, जो कभी नहीं भरते, बस इंसान उन्हें चिपाने का हुनर सीख जाता है, सुख में तेरे साथ चलेंगे, दुख में सब मुख मोडेंगे, दुनिया वाले तेड़े बनकर तेरा ही दिल तोडेंगे, देते हैं भगवान को दोखा, इंसान को क्या छोडेंगे, अगलीफ की सुरंगों से जब गुजरती है जिन्दगी, तो अकसर अपने ही हाथ और सा दोनों छोड़ देते हैं, पाप एक ऐसा प्रोडक्ट है, जो खरीदने में सस्ता लगता है, पर उसकी कीमत चुकाने में कई जन्म बीत जाते हैं, अगर आपका जमीर और नियत साफ है, तो इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, कि कोई आपको अच्छा कहे या बुड़ा हर किसी को अच्छा समझना छोड़ दो, क्योंकि अंदर से लोग वो नहीं होते, जो उपर से दिखाई देते हैं, यहां लोग एक दूसरे को परक्षते ज्यादा हैं, पर एक दूसरे को समझते नहीं, किसी को कमजोर मत समझो, पांच रुपय का पेन भी पांच करोर का चेक लिखने के काम आता है, माता पिता जानते हैं कि वो रह तो रहे हैं बेटों के घर में, मगर वैसे नहीं, जैसे बेटे रहते थे उनके घर में, अकाल पड़ा है पूरी दुनिया में, प्रेम आतर और सम्मान का, यहोंकि लेना सभी चाहते हैं, पर देना कोई नहीं चाहता, अच्छे लोगों की संगत में रहो, सुनार का कचड़ा भी बनिये की बादाम से महांगा होता है उलंदी की उरान पर हो, तो जरा सब्र रखो परिंदे बताते हैं कि आसमान में ठिकाने नहीं होते आप चाह कर भी अपने प्रती लोगों की धारना को नहीं बदल सकते तरव होता, रौशनी की तरफ करके देख लेते, असली है या नकली, इनसान एक दुकान है और जुबान उसका ताला, ताला कुलता है, तभी मालूम होता है कि दुकान सोने की है या कोईले की एहसास की नमी होना बहुत जरूरी है हर रिस्ते में, वरना रेत भी सूखी हो तो निकल जाती है आतों से सुबा होने तक पूलों को भी पता नहीं होता, मंदिर जाना है या कब्र पर इसलिए जिन्दिगी जैसी भी है, इसे हस खेल कर जियो हूँक मार कर हम दिये को बुझा सकते हैं, पर अगरवत्ती को नहीं, क्योंकि जो महकता है उसे कौन बुझा सकता है जिन्दिगी को खुशी से जीने के लिए एक उसूल बनाए, रोज कुछ अच्छा याद रखे और कुछ बुड़ा भूल जाए रिस्तों में वैसे ही संबंध होना चाहिए, जैसे हाथ और आख का होता है हाथ पर चोट लगती है, तो आखों से आशू निकलते हैं, और आशू आने पर हाथ ही उनको साप करता है उरा देती है नींदे भी कुछ जिम्मेदाडिया घर की, तेर रात तक जागने वाला हर सक्स आसिक नहीं होता समझदार होने का ये नुकसान होता है, कि दिल की हजारों क्वाहिसे दिल में ही रह जाती है देखा है मैंने, यह आलम इस जमाने में, बहुत जल्दी धक जाते हैं, लोग रिष्टे निभाने में